ओके, सो आज हम लोग जो करेंगे वो है different types of constitutions. UPSC में प्रीलिम्स या मेंस में, यूजुअली मेंस में polity में क्वेश्चंस आते हैं जहाँ पे हमें बाकी कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन जैसे कि अमेरिकन, फ्रेंच या ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कंपैरिजन करना पड़ सकता है। सो, उसके लिए अ, एक रफ आइडिया होना चाहिए about different types of constitutions, जिसकी तर्ज पे हम कंपैरिजन कर सकते हैं। सो, पहला होगा types of constitutions in the sense कि रिटन है या Unwritten, लिखित या अनलिखित। सो Written and Unwritten, लिखा हुआ कॉन्स्टिट्यूशन एंड Unwritten, ठीक है, लिखित अलिखित कॉन्स्टिट्यूशंस। सो लिखित कॉन्स्टिट्यूशंस में तो ऑब्वियसली हम हमें हमारी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पता है, भारत का संविधान जो है। अमेरिका का संविधान 1789, सत्रह सौ उन्यासी, सॉरी सत्रह सौ, सेवनटीन एटी नाइन, उन्यासी, अस्सी, अठासी, नवासी, नब्बे, सत्रह सौ नवासी, सॉरी सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ नवासी में भारत का, अ, अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन जो इफेक्टिव हुआ था। ये one of the first written constitution है एंड, एंड, एंड काफ़ी you know comparison काफ़ी बार हमें करना पड़ता है अमेरिकन एग्जीक्यूटिव के साथ, Indian executive, American legislature, American judiciary, इसके साथ कंपैरिजन करना पड़ता है। सो, एक सिमिलैरिटी बिटवीन indianconstitution और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन है कि दोनों लिखित हैं। सो, अमेरिका है, इंडिया, भारत, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 26 जनवरी 1950 को फोर्स में लाया गया, it was put into force, it went effective हो गया था। और दूसरे, दूसरे, दूसरी तरफ पे हमारे पास हैं UK, that is Britain, New Zealand, ठीक है, और भी कुछ कंट्रीज हैं जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। सो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन कोडिफाइड है। लिखा हुआ का मतलब ये नहीं कि कागज पे लिखा हुआ, लिखा हुआ का मतलब ये नहीं है कि कागज पे लिखा हुआ है तो लिखित हो गया, नहीं। लिखा हुआ का मतलब है कोडिफाइड, मतलब उसको एक डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर वाइज उसको अरेंज करके एक जगह कंपाइल करके रखा हुआ है। तो अगर किसी ने मुझे पूछा कि भारत का संविधान, तो मैं एक किताब दिखा दूँगा, एक ही किताब के अंदर सब मिल जाएगा, सारे parts, different parts, different chapters, you know, part 1 about the union and its territory, part 2 citizenship, part 3 fundamental rights, part 4 direct, you know, directive principles, part 4 है फंडामेंटल ड्यूटीज, इस तरह से करके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं। एग्जीक्यूटिव का एक पार्ट है, लेजिस्लेचर का एक पार्ट है, कोडिफाइड। वैसे ही अमेरिका में है, अमेरिका में डिफरेंट पार्ट्स तो नहीं, बट अमेरिका में आर्टिकल है। आर्टिकल 1 जो है वो डील करता है लेजिस्लेचर के साथ, आर्टिकल टू उनका जो है वो बात करता है एग्जीक्यूटिव के बारे में, और आर्टिकल थ्री बात करता है उनकी जुडिशियरी के बारे में। ऐसे करके उनके भी डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स हैं जिसमें क्लियरली एक स्टेट के एक तंत्र के बारे में बात की गई है और एक ही जगह पे सब एक संविधान में मिल जाएगा। सो, इसका मतलब होता है लिखित। लिखित का मतलब ये नहीं कि कागज पे लिखा हुआ है कि नहीं, लिखित का मतलब कि सारा जिसको हम संविधान बोल सकते हैं, जिसको हम कॉन्स्टिट्यूशन बोल सकते हैं, वो क्या सब एक जगह पे अवेलेबल है एक साथ, that is called written constitution जो हमारे इंडिया में है। अब जब बोलते हैं कि यूके और न्यूजीलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ नहीं है, इसका मतलब क्या इनके नियम कानून, इनके लॉज कहीं लिखे हुए नहीं है? इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये कोडिफाइड नहीं है। ऑब्वियसली वहां भी लिखे हुए नियम हैं, वहां पे हमारे संविधान के जैसा एक संविधान नहीं है, संहिताबद्ध, हमारा संहिताबद्ध you know topic wise जैसे एक बुक है वैसा बुक इंग्लैंड में नहीं है, न्यूजीलैंड में नहीं है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे आ, कैसे इलेक्शंस होंगे उसके बारे में कहीं पे कुछ लिखा हुआ नहीं है। वहाँ पे एग्जीक्यूटिव क्या क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, वहाँ पे लोगों के राइट्स क्या हैं, या वहाँ पे you know सो जो नियम कानून है, जिस लॉज कानूनों से देश चलेगा, वो वहां पर भी कहीं ना कहीं लिखे हुए हैं, बट एक जगह पे, एक जगह पे लिख के, एक जगह पे कंपाइल कोडिफाई किए हुए नहीं है, संहिताबद्ध रूप में लिखे एक जगह पे नहीं है। सो, वहां भी नियम लिखे हुए हैं लेकिन कोडिफाइड नहीं है। सो, उसी के लिए हम उनको बोलते हैं कि Written Constitution नहीं है, अनरिटन है। सो, अगर कोई मुझे बोलेगा कि सर अमेरिका का, इंडिया का, इंडिया का संविधान दिखाइए, तो मैं जाऊंगा एक किताब निकाल के ले आऊंगा, एक मोटी सी किताब जो भारत का संविधान है। कोई बोलेगा कि अमेरिका का संविधान दिखाइए, तो एक पतला सा पैम्फलेट टाइप का होगा। अमेरिका का संविधान एक पतला सा पैम्फलेट, बहुत पतला सा होगा, ज्यादा मोटा नहीं है, बट एक जगह पे सब है। अगर कोई मुझे बोलेगा कि यूके या न्यूजीलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन दिखाइए, तो मैं लेके जाऊंगा लाइब्रेरी में। मैं बोलूंगा लाइब्रेरी में यहाँ पे इस जगह पे इनका ट्रैफिक से रिलेटेड जो नियम कानून है, यहाँ पे इलेक्शन से रिलेटेड, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव का कुछ मिल जाएगा, यहाँ पे जुडिशरी का कुछ मिल जाएगा, थोड़ा सा दूसरे लाइब्रेरी में देख लो, थोड़ा यहाँ पे इंटरनेट पे सर्च कर लो। उनके नियम कानून भी हैं बट वो तितर बितर इधर उधर बिखरे हुए हैं, एक जगह पे कंपाइल करके नहीं रखे हुए हैं। सो, अगर कोई बोलता है कि किसी कंट्री का संविधान अनरिटन है, लिखा हुआ नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि उनके नियम कानून लिखे हुए नहीं है। नियम कानून लिखे हुए हैं लेकिन अलग अलग जगह पे छितरे हुए हैं, एक जगह पे नहीं मिलेंगे। सो, ये है रिटन या अनरिटन होने का मेन डिफरेंस। अब कोई बोल सकता है कि ये इंग्लैंड या ये कंट्रीज, ये इतने पुराने डेमोक्रेसीज है, न्यूजीलैंड, You know rule of law वहाँ से पैदा हुआ और बहुत कुछ। बट ये इन्होंने लिखा क्यों नहीं, ये इतने अनऑर्गेनाइज्ड क्यों है, इतने मतलब यू नो असंगठित क्यों है? क्या ये आलसी हैं, लेजी हैं, इनको लिखने का मन नहीं किया कॉन्स्टिट्यूशन? तो एक्चुअली बात ये नहीं है, बात ये है कि उनके यहाँ पे ऐसे ही काम चल गया ना, उनको ये करने की जरूरत नहीं पड़ी, उनको एक जगह पे लिखने की जरूरत नहीं पड़ी, उनके यहाँ पे बिना एक जगह पे लिखे हुए सब कुछ ठीक ठाक से चल जा रहा है, तो उन्होंने वही कंटिन्यू करते गए। और हमारे यहाँ पे हमने लिखा, हमारे यहाँ पे ये काम किया, अमेरिका ने लिखा, वो काम किया वहाँ पे। तो जहाँ पे जिस ज्योग्राफी, जिस हिस्ट्री में जो चीज़ काम कर गया, गया काम कर गया वही चलता गया। In future you never know, in future अगर चाहें तो वो शायद एक ऐसा कुछ एक म, बड़ा चेंज आए जहाँ पे इंग्लैंड और न्यूजीलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन भी लिखित हो जाए, वो लोग एक जगह पे सब कुछ कंपाइल करके एक किताब, सिंगल किताब बना लें, ऐसा हो सकता है। बट एज ऑफ नाउ उनका संविधान एक जगह पे कंपाइल्ड नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि कागज पे लिखा हुआ नहीं है, नियम कानून लिखे हुए हैं लेकिन छितरे पड़े हुए हैं इधर उधर। और, अ, इसका मतलब ये नहीं कि वो आलसी हैं, संगठ-, असंगठित हैं, सिर्फ यही है कि उनके लिए वो काम करता है, हमारे लिए ये काम करता है। So this is the difference between written and unwritten constitution.